जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel BSA government job news channel पे। आज हम लोग करंट अफेयर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट सवालों को देखेंगे, साथ ही साथ इन सवालों से जुड़े संभावित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप क्लास को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक संख्या में बच्चे क्लास में आकर क्लास का लाभ उठा सकें। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप क्लास में सारे सवालों के आंसर किया करें और प्लीज़ क्लास को सपोर्ट करें, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य करें। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। ब्लड सुपरमून के दौरान 26 मई 2021 को चांद का रंग लाल होने की क्या वजह थी? आंसर करेंगे, ब्लड सुपरमून के दौरान 26 मई 2021 को चांद का रंग लाल किस वजह से दिखाई पड़ा था? ऑप्शन ए, चांद का पृथ्वी के सबसे नजदीक होना। ऑप्शन बी, चांद का पृथ्वी से सबसे दूर होना। ऑप्शन सी, लाल रंग का वेवलेंथ ज्यादा होना। ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। तो फटाफट आंसर करें, क्या कारण था? प्रकाश का प्रकीर्णन आप जानते हैं, आप जानते हैं कि जब प्रकाश किसी ऐसे माध्यम से गुजरता है जिसमें धूल अथवा अन्य पदार्थों के अत्यंत सूक्ष्म कण होते हैं तो इनके द्वारा प्रकाश सभी दिशाओं में कहीं कम और कहीं अधिक प्रसारित होता है और इसी घटना को प्रकाश का प्रकीर्णन कहा जाता है। लॉर्ड रेले के अनुसार किसी रंग का प्रकीर्णन उसकी तरंगदैर्ध्य पर डिपेंड करता है और आप जानते हैं कि जिस रंग के प्रकाश की तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है उस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है और जिस रंग के प्रकाश की तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है उस रंग का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। यानी तरंगदैर्ध्य अधिक होगा तो प्रकीर्णन कम होगा, याद रखिएगा। ठीक है, तो आपका सही आंसर क्या होगा? याद रखना है, ब्लड सुपरमून के दौरान 26 मई 2021 को चांद का रंग लाल दिखाई देने का वजह क्या था कि लाल रंग का वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होता है। तो आप जानते हैं कि इस लाल रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होता है, तो जब लाल रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होगा तो इसका प्रकीर्णन सबसे कम होगा, मिनिमम स्कैटरिंग होगा, फैलेगा सबसे कम। तो जब सबसे कम फैलेगा तो ये दूर से ही दिखाई देगा, समझ में आया? और इसलिए आप लोग जानते हैं कि रेड जो लाइट है इसका उपयोग हम लोग कहाँ करते हैं? लाल कलर का उपयोग खतरे के निशान को दिखाने के लिए भी करते हैं, क्योंकि दूर से ही लाल कलर दिख जाता है, क्योंकि लाल रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होता है, जिसके वजह से लाल रंग फैलता सबसे कम है। ठीक है, तो लाल रंग का वेवलेंथ सबसे ज़्यादा होता है, जिसके वजह से लाल रंग सबसे कम फैलता है, तो लाल रंग जो है बहुत दूर से ही नजर आ जाता है। तो आपको याद रखना है, ब्लड सुपरमून के दौरान चांद का रंग जो है लाल होने की वजह क्या है, तो लाल रंग का वेवलेंथ सबसे अधिक होता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो वेवलेंथ अधिक होने के कारण लाल रंग का स्कैटरिंग सबसे कम होगा, याद रखेंगे। ठीक है, और आपको पता होगा स्कैटरिंग के कारण ही सूर्य के प्रकाश में बैंगनी रंग जिसकी तरंगदैर्ध्य सबसे कम होती है का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है और लाल रंग जिसका तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होता है का प्रकीर्णन सबसे कम होता है। ठीक, तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, याद रखेंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज आप लोग क्लास को सपोर्ट करें। अगला सवाल, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मालदीव के किस शहर में भारत के एक नया वाणिज्यिक दूतावास खोलने की मंजूरी मई 2021 को दी है? तो आंसर करेंगे, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मालदीव के किस शहर में भारत के एक नए वाणिज्य दूतावास को खोलने की मंजूरी मई 2021 में दी है? तो आपका सही आंसर क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर बी अड्डू। ठीक है, आपका आंसर क्या होगा? अड्डू। याद रखिएगा, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मालदीव के अड्डू शहर में भारत के लिए नया वाणिज्यिक दूतावास खोलने की मंजूरी दी है। तो आंसर क्या होगा? अड्डू शहर, याद रखिएगा। अब यहां से एक बहुत अच्छा सवाल बनता है, आठ डिग्री चैनल आप जानते हैं, आठ डिग्री चैनल किसे किसे अलग करता है आप जानते हैं आठ डिग्री चैनल। तो याद रखना है आठ डिग्री चैनल मालदीव और मिनिकॉय को अलग करता है। ठीक है, आठ डिग्री चैनल जो है मालदीव और मिनिकॉय के बीच है। तो ये सवाल आपको याद रखना है, मालदीव और मिनिकॉय को अलग करता है आठ डिग्री चैनल। ठीक है, मालदीव और मिनिकॉय को अलग करता है आठ डिग्री चैनल। तो याद रखिएगा कि आठ डिग्री चैनल मालदीव और मिनिकॉय को अलग करता है। इसके अलावा आप जानते हैं कि मालदीव जो है दक्षिण एशिया का सबसे छोटा देश है। याद रखना है, मालदीव जो है दक्षिण एशिया का सबसे छोटा देश है। ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है, दक्षिण एशिया का सबसे छोटा देश है मालदीव। दक्षिण एशिया का सबसे छोटा देश है मालदीव। ठीक है, याद रखना है दक्षिण एशिया का सबसे छोटा देश है मालदीव। तो अगर आपसे पूछे कि दक्षिण एशिया का सबसे छोटा देश कौन सा है, तो याद रखेंगे कि मालदीव दक्षिण एशिया का सबसे छोटा देश है जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों की दृष्टि से। ठीक है, तो जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों की दृष्टि से दक्षिण एशिया का सबसे छोटा देश है मालदीव। आठ डिग्री चैनल मालदीव और मिनिकॉय को अलग करता है, याद रखिएगा। मालदीव की राजधानी माले है, आप जानते हैं मालदीव की राजधानी माले है। और मालदीव का राष्ट्रभाषा आपसे पूछ सकता है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, मालदीव की राष्ट्रभाषा क्या है? मालदीव की राष्ट्रभाषा क्या है? ठीक है, तो मालदीव की राष्ट्रभाषा क्या है? धिवेही। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, धिवेही। पूछेगा आपसे धिवेही किस देश का राष्ट्रभाषा है, तो धिवेही याद रखना है, धिवेही। ठीक है, धिवेही कहाँ का राष्ट्रभाषा है? तो याद रखिएगा धिवेही मालदीव की राष्ट्रभाषा है। ठीक है, तो ये आप याद रख लीजिएगा कि धिवेही मालदीव की राष्ट्रभाषा है और मालदीव का राजधानी माले है, याद रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो गया? केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मालदीव के अड्डू शहर में भारत के लिए नए वाणिज्य दूतावास खोलने को मंजूरी दी है। तो क्लास को प्लीज सपोर्ट करें, आप सभी रिक्वेस्ट करेंगे।
अगला सवाल, किस मुख्यमंत्री को बैडमिंटन विश्व महासंघ परिषद का सदस्य चुना गया है? ठीक है, तो आंसर करें, Which chief minister has been elected as the member of the Badminton World Federation Council? ठीक है, किस मुख्यमंत्री को बैडमिंटन विश्व महासंघ परिषद का सदस्य चुना गया है? तो आपका सही आंसर क्या होगा? Option number D, Himanta Biswa Sarma सही आंसर है। याद रखिएगा, हेमंत बिस्वा शर्मा जी को बैडमिंटन विश्व महासंघ परिषद का सदस्य चुना गया। ठीक है, बैडमिंटन विश्व महासंघ परिषद का सदस्य किसे चुना गया है? तो बैडमिंटन विश्व महासंघ परिषद का सदस्य चुना गया है हेमंत बिस्वा शर्मा को, याद रखिएगा। तो आंसर ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब बैडमिंटन से संबंधित कुछ आप टूर्नामेंट याद रखिए जो एग्जाम में आपसे पूछ सकता है। जैसे आपसे पूछ सकता है थॉमस कप। थॉमस कप आप पढ़ चुके हैं बहुत बार, थॉमस कप बैडमिंटन से संबंधित है। तो आपको बताना है थॉमस कप 2021 कौन जीता। तो आप बताएं थॉमस कप 2021 कौन जीता है। थॉमस कप जो है बैडमिंटन से संबंधित है और ये पुरुष बैडमिंटन से संबंधित है। ठीक है, याद रखना है थॉमस कप पुरुष बैडमिंटन से संबंधित है। थॉमस कप पुरुष बैडमिंटन से संबंधित है। ठीक है, थॉमस कप पुरुष बैडमिंटन से संबंधित है, थॉमस कप याद रखिएगा। थॉमस कप पुरुष बैडमिंटन से संबंधित है, याद रखेंगे। और आपको याद रखना है कि थॉमस कप कौन जीता, तो इंडोनेशिया जीता थॉमस कप। कौन जीता? इंडोनेशिया जीता। थॉमस कप कौन जीता? इंडोनेशिया जीता। कौन हारा? चीन को हराकर। ठीक है, तो इंडोनेशिया जीता चीन को हराकर। तो ये आप लिख लीजिएगा, चीन जो है उपविजेता रहा, उपविजेता रहा। ठीक है, तो थॉमस कप 2021 पुरुष बैडमिंटन से संबंधित है। थॉमस कप 2021 इंडोनेशिया जीता चीन को हराकर, याद रखिएगा। उबेर कप कौन जीता? उबेर कप महिला बैडमिंटन से संबंधित होता है, आपको पढ़ा चुके हैं। तो उबेर कप याद रखना है, महिला बैडमिंटन से संबंधित होता है। और उबेर कप जो है कौन जीता है? तो उबेर कप चीन जीता है जापान को हराकर। ठीक है, चीन विजेता। उबेर कप का विजेता कौन रहा? चीन। और उपविजेता कौन रहा? जापान। तो याद रखिएगा उबेर कप महिला बैडमिंटन से संबंधित है। उबेर कप का विजेता बना है चीन और उबेर कप का उपविजेता बना है जापान, याद रखिएगा। ठीक है, तो उबेर कप महिला बैडमिंटन से संबंधित है, याद रखेंगे। ठीक है, इसके अलावा आपको याद रखना है, ये सवाल आपको समझ में आ गया, याद रखिएगा। और आपको याद रखना है वर्ल्ड बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी प्रकाश पादुकोण जी को 2021 के प्रतिष्ठित लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो अगर आपसे ये भी सवाल पूछ सकता है कि बैडमिंटन विश्व महासंघ परिषद द्वारा किस भारतीय पूर्व बैडमिंटन खिलाड़ी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया, तो याद रखिएगा बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन द्वारा भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी प्रकाश पादुकोण जी को 2021 के प्रतिष्ठित लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया, याद रखेंगे। इसके अलावा world federation badminton world federation ने भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु और कनाडा के मिशेल ली को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के बिलीव इन स्पोर्ट अभियान के लिए एथलीट एम्बेसडर के रूप में चुना है। यह भी आपसे पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए तो अब अगला सवाल देखते हैं, आंसर हो गया। बैडमिंटन विश्व महासंघ परिषद के अध्यक्ष सदस्य हैं, बैडमिंटन विश्व महासंघ परिषद के सदस्य हैं हेमंत बिश्वा शर्मा। अगला सवाल, पंजाब के मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर किस खिलाड़ी के नाम पर रखा गया है? तो आपको बताना है पंजाब के मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर किस खिलाड़ी के नाम पर रखा गया है? तो याद रखना है आंसर क्या होगा, बलवीर सिंह सीनियर। ठीक है, याद रखना है आंसर क्या होगा आपका, बलवीर सिंह सीनियर। पंजाब के मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर बलवीर सिंह सीनियर के नाम पर रखा गया है। ठीक है, तो आंसर क्या हो गया आपका, बलवीर सिंह सीनियर, याद रखिएगा। और बलवीर सिंह सीनियर भी हॉकी के बहुत बड़े प्लेयर थे। ठीक है, तो याद रखना है मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर बलवीर सिंह सीनियर के नाम पर रखा गया है। आंसर ऑप्शन नंबर बी याद रखेंगे। ठीक है, अगला सवाल, किस भारतीय अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता को princess of Asturias Asturias award से सम्मानित किया गया? तो आंसर्स करेंगे प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड से किन्हें सम्मानित किया गया। ठीक है, और आपको हिंट में दे भी दिया गया है कि अर्थशास्त्री हैं और इनको नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका है, तो आप जानते हैं कि अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार उनको मिला है, तो ऑप्शन देख के आप आंसर कर सकते हैं, तो कोशिश कीजिए आंसर करने का। ठीक है, किस भारतीय अर्थशास्त्री और नोबेल पुरस्कार विजेता को प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, आपको बताना है। तो आपका सही आंसर क्या होना चाहिए, option number B Amartya Sen. ठीक है, अमर्त्य सेन याद रखिएगा। तो अमर्त्य सेन अर्थशास्त्री हैं जिन्हें नोबेल पुरस्कार मिल चुका है, और याद रखना है प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड से किन्हें सम्मानित किया गया, तो प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड से अमर्त्य सेन को सम्मानित किया गया है, याद रखिएगा। ठीक है, और अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अंठानवे में नोबेल पुरस्कार मिला है, आपको याद होगा। तो अगर आपसे पूछे कि अमर्त्य सेन को कब नोबेल मिला, कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए अमर्त्य सेन को उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, तो अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार कब मिला, तो 1998 में अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार मिला था, और अमर्त्य सेन को प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, याद रखेंगे। आंसर ऑप्शन बी। अब यहाँ पे आपको याद रखना है नोबेल पुरस्कार 2021 किनको किनको मिला है। जैसे आपसे पूछ सकता है फिजिक्स का नोबेल 2021 में किनको मिला, फिजिक्स का नोबेल 2021 में किनको मिला, अगर आपको पता है तो आप कमेंट करेंगे फिजिक्स का नोबेल 2021 में किनको किनको मिला है। ठीक है, तो याद रखना है क्लॉज हैसलमैन, ठीक है, क्लॉज हैसलमैन, क्लॉज हैसलमैन जर्मनी के हैं, क्लॉज हैसलमैन, इनको मिला है फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार। इसके अलावा याद रखना है श्यूक्रो मोनेबे, याद रखिएगा श्यूक्रो मानेबे, ठीक है, इनको भी मिला है फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार, ठीक है। तो क्लास हैसलमैन और श्यूकरो मोनेबे को मिला है, याद रखना है फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार। इसके अलावा आपको याद रखना है एक और व्यक्ति हैं जिनको नोबेल पुरस्कार मिला है फिजिक्स के क्षेत्र में। तो फिजिक्स के क्षेत्र में तीन व्यक्ति को नोबेल पुरस्कार मिला है और एक है जियोर्जियो पेरिसी, जियो जियोर्जियो पेरिसी, ठीक है। तो आपको याद रखना है तीन व्यक्ति हैं जिनको फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। किनको किनको? तो क्लास हेसलमैन, स्यूकरो मोनेबे और जियो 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 पेरिसी, याद रखिएगा। समझ में आया? तो फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार क्लास हेसलमैन जर्मनी के वैज्ञानिक, स्यूकुरो मानेबे जापान के वैज्ञानिक और जियोर्जियो पेरिसी जो कि इटली के वैज्ञानिक हैं, इन तीनों को मिला था, याद रखेंगे, ठीक है। साहित्य का नोबेल ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेगा, आपसे पूछ सकता है साहित्य का नोबेल 2021 किनको मिला, साहित्य का नोबेल 2021 किनको मिला, ठीक है। तो आप लास्ट में नाम इनका जानते हैं, गुरनाहक नाम है लास्ट में, और इनका पूरा नाम क्या है? अब्दुल रज्जाक, अब्दुल रज्जाक, अब्दुल रज्जाक गुरनाह। तो ये तो आराम से याद हो जाएगा। अब्दुल रज्जाक आप जानते हैं पाकिस्तान के एक बॉलर भी थे, तो वहाँ से आप याद रख सकते हैं, या फिर लास्ट में बहुत अच्छा आराम से याद हो जाएगा गुरनाह। तो साहित्य का नोबेल 2021 किनको मिला? अब्दुल रज्जाक गुरनाह को मिला है, ये तंजानिया के हैं, याद रखेंगे, ठीक है। तो साहित्य का नोबेल किसको मिला? तो अब्दुल रज्जाक गुरनाह, याद रखेंगे। आपसे पूछा जा सकता है नोबेल शांति, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पीस का नोबेल 2021 किनको मिला आपको बताना है। पीस का नोबेल 2021 किनको किनको मिला, पीस का नोबेल 2021 किनको किनको मिला फटाफट बताएंगे। तो पीस का यानी शांति का नोबेल 2021 में दो व्यक्ति को मिला है, मारिया रेसा, मारिया रेसा जो कि फिलीपींस की हैं, मारिया रेसा को मिला है, ठीक है। और मारिया रेसा को शांति का नोबेल पुरस्कार मिला है। और याद रखना है दमित्री, इनका नाम थोड़ा सा हार्ड है, दमित्री मुराटो, याद रखिएगा दमित्री मुराटो, ठीक है। तो याद रखिएगा मारिया रेसा, मारिया रेसा और दमित्री मुराटोव को शांति का नोबेल पुरस्कार मिला है, ठीक है। अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा के लिए अपने प्रयासों के लिए जो लोकतंत्र और अस्थायी शांति के लिए मतलब इन्होंने योगदान दिया है, जिसके कारण इनको पीस का नोबेल पुरस्कार मिला है। तो याद रखिएगा मारिया रेसा और दमित्री मुराटोव को शांति का नोबेल पुरस्कार मिला है, ठीक है। अब आपसे पूछ सकता है अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किनको मिला है। आपको पता होगा इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार पहली बार कब दिया गया था? तो इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था, याद रखिएगा। इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था। चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था।
मान बुकर पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई थी। इसरो का स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। दादा साहब फाल्के अवार्ड उन्नीस सौ उनहत्तर में पहली बार दिया गया था। नील आर्मस्ट्रांग चांद पर पहली बार कब गए थे? उन्नीस सौ उनहत्तर में गए थे। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। तो इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार किस साल शुरू हुआ? तो इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था, याद रखिएगा। तो इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था, याद रखेंगे। ठीक है, अगर आपसे पूछे इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार, याद रखना है Joshua D Angrist, Guido W Imbens और डेविड कार्ड को मिला है। ठीक है, तो इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार तीन व्यक्ति को मिला है। किनको किनको? जोशुआ डी एगिस्ट को, गुइडो डब्ल्यू एम्बेंस को और डेविड कार्ड को, याद रखिएगा। और इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार पहली बार 1969 में दिया गया था। उसी साल नील आर्मस्ट्रांग चांद पर गए थे। उन्नीस सौ उनहत्तर में ही इसरो का स्थापना हुआ था। उन्नीस सौ उनहत्तर में ही चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। उन्नीस सौ उनहत्तर में ही मान बुकर पुरस्कार की शुरुआत हुई। उन्नीस सौ उनहत्तर से ही दादा साहब फाल्के अवार्ड दिया जा रहा है। ये सब आप याद रखिएगा। ठीक है, तो समझ में आ गया, इसको आप याद रखिएगा। तो यहाँ पे फिलहाल आंसर क्या होगा? तो याद रखना है कि अमर्त्य सेन जी को प्रिंसेस ऑफ ऑस्टूरियस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। आंसर ऑप्शन नंबर बी। तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ आप लोग क्लास को सपोर्ट करें। अगला सवाल, तूफान यास के दौरान 26 मई 2021 को पश्चिम बंगाल में भूकंप आया, इसकी तीव्रता रिक्टर पैमाने पर कितनी थी? ठीक है, यास तूफान के दौरान पश्चिम बंगाल में भूकंप आया जिसकी तीव्रता कितनी थी? थ्री पॉइंट आठ रिक्टर स्केल पर तीव्रता था। ठीक है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है यास तूफान के कारण पश्चिम बंगाल में भूकंप आया था जिसकी तीव्रता कितनी थी? 3.8, याद रखना है। अब रिक्टर स्केल आप जानते हैं, रिक्टर स्केल के द्वारा क्या होता है? भूकंप की तीव्रता को मापा जाता है रिक्टर स्केल के द्वारा, याद रखेंगे। और आप जानते हैं कि आपसे ये सवाल बन सकता है, ये सवाल तो इतना इंपॉर्टेंट है नहीं, आपसे ऐसे सवाल पूछ सकता है कि सर्वाधिक भूकंपों वाला देश कौन सा है? आपको पता है सबसे अधिक भूकंप कौन सा कहाँ कहाँ पे आता है? सर्वाधिक भूकंपों वाला देश किसे कहा जाता है? ठीक है, जापान, याद रखिएगा जापान जो है सबसे अधिक भूकंपों वाला देश है। ठीक है, याद रखिएगा सर्वाधिक भूकंपों वाला देश कौन है? जापान जो है सर्वाधिक भूकंपों वाला देश है। ठीक है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। और आप जानते हैं कि प्रशांत महासागर में सबसे अधिक भूकंप आता है। ठीक है, तो ये भी आपसे पूछेगा तो आप याद रखिएगा प्रशांत महासागर के आसपास जो होता है सबसे ज़्यादा भूकंप आता है। और जापान चूंकि वहीं पे है, प्रशांत महासागर के, के पास ही है, ठीक है, इसलिए जापान में बहुत ज़्यादा भूकंप आता है। ठीक है, तो याद रखिएगा, पूछ सकता है। तो जापान जो है प्रशांत महासागर में स्थित एक द्वीपीय देश है और जापान को भूकंपों का देश कहा जाता है। और सबसे अधिक भूकंप किस देश में आता है? जापान में। और अगर पूछे ओवरऑल सबसे अधिक भूकंप कहाँ आता है तो प्रशांत महासागर आप याद रखिएगा। ठीक है, समझ में आया। और जापान का और भी बहुत सारा नाम है, जैसे जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है, जापान को पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है, जापान को भूकंपों का देश भी कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको याद रखना है यही चीज़। ठीक है, चलिए इस सवाल का आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए।
अगला सवाल, वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन बने? तो अच्छा सवाल है, पूछ सकता है। वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे, कौन है? तो आंसर करें world choreography world choreography award 2020 जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? सुरेश मुकुंद। कौन है? सुरेश मुकुंद। तो याद रखिएगा, वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 जीतने वाले पहले भारतीय हैं Suresh Mukund. World choreography award जीतने वाले पहले भारतीय हैं सुरेश मुकुंद, याद रखेंगे। आंसर ऑप्शन डी। अब यहाँ से आप बहुत सारा पुरस्कार थोड़ा सा रिवीजन कर लीजिए, एग्जाम में जो पूछता है। जैसे आपसे पूछ सकता है नेल्सन मंडेला विश्व मानवादी विश्व मानवतावादी पुरस्कार किनको मिला है? नेल्सन मंडेला, आंसर करेंगे नेल्सन मंडेला, नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 किनको मिला है? नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 किनको मिला है? ठीक है, तो बता सकते हैं अगर आपको पता है तो, इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखना है। रोमाना सिंह, रोमाना सिंह सहगल को, रोमाना सिंह सहगल को। ठीक है, तो याद रखिएगा नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 सहगल को। ठीक है, तो याद रखिएगा नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 रोमाना सिंह सहगल को मिला है उद्यमिता के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए। आपको पूछ सकता है Skoch chief minister of the year का अवार्ड किसको मिला? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, Skoch chief minister of the year का अवार्ड किसको मिला? फटाफट बताएंगे, Skoch chief minister of the year का अवार्ड किसको मिला? Skoch chief minister of the year का अवार्ड किसको मिला? Skoch chief minister of the year का अवार्ड किसको मिला? आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री, बता दीजिए किनको मिला है? तो आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी। ठीक है, वाई एस जगनमोहन रेड्डी को। तो याद रखिएगा Skoch chief minister of the year का पुरस्कार किनको मिला? तो Skoch chief minister of the year का पुरस्कार आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी को मिला है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, नोट कर लेंगे। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री वाई एस जगनमोहन रेड्डी को Skoch chief minister of the year का अवार्ड मिला है। ठीक है, और अगर आपसे पूछे कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में स्वास्थ्य के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ राज्य के लिए स्कॉच पुरस्कार किस राज्य को मिला? हरियाणा। ठीक है, स्वास्थ्य में सर्वश्रेष्ठ राज्य के लिए स्कॉच पुरस्कार हरियाणा को मिला है, याद रखेंगे। अगर आपसे पूछे कि बैटन ऑफ ऑनर से किनको सम्मानित किया गया, राष्ट्रपति द्वारा बैटन ऑफ ऑनर से किनको सम्मानित किया गया, तो याद रखिएगा किरण बेदी। किरण बेदी को बैटन ऑफ ऑनर के द्वारा सम्मानित किया गया। तो अगर आपसे पूछेगा बैटन ऑफ ऑनर से किसको सम्मानित किया गया, किरण बेदी को। ठीक है, पुदुचेरी की पूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर थी किरण बेदी। तो याद रखना है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने पुदुचेरी की पूर्व लेफ्टिनेंट गवर्नर किरण बेदी को बैटन ऑफ ऑनर से सम्मानित किया, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है।
इसके अलावा आपसे पूछ सकता है ई पंचायत पुरस्कार 2021, ई पंचायत पुरस्कार 2021 में पहला स्थान किसको मिला? ई पंचायत पुरस्कार 2021 में पहला स्थान किसको मिला? ठीक है, तो याद रखना उत्तर प्रदेश। ठीक है, पहला नंबर पे कौन रहा, फर्स्ट कौन रहा? उत्तर प्रदेश, यूपी। याद रखिएगा ई पंचायत पुरस्कार 2021 में पहला स्थान उत्तर प्रदेश को मिला, दूसरा स्थान आसाम और छत्तीसगढ़ को मिला। लेकिन पूछता है पहला, तो ई पंचायत पुरस्कार 2021 में पहला स्थान उत्तर प्रदेश को मिला, याद रखेंगे। ठीक है, आपसे पूछ सकता है कलिंग रत्न सम्मान 2021 किनको मिला? इंपॉर्टेंट सवाल है, कलिंग रत्न सम्मान 2021 किनको मिला? तो आपको बताना है कलिंग रत्न सम्मान 2021 किनको मिला? कलिंग रत्न सम्मान 2021, तो याद रखना है विश्वाभूषण हरिचंदन, विश्वाभूषण हरिचंदन। कलिंग रत्न 2000, कलिंग रत्न 2021 किसको मिला? तो विश्वाभूषण हरिचंदन को मिला है। तो याद रखिएगा कलिंग रत्न सम्मान 2021 आंध्र प्रदेश के राज्यपाल विश्वाभूषण हरिचंदन जी को मिला है उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के द्वारा। तो कलिंग रत्न सम्मान 2021 विश्वाभूषण हरिचंदन को मिला, याद रखिएगा। तो बस याद यही रखना है कि कलिंग रत्न पुरस्कार 2021 किनको मिला? विश्वाभूषण हरिचंदन को मिला है, याद रखेंगे। ठीक है, और आपसे पूछ सकता है लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 किनको मिला है? तो आप बताएंगे लोकमान्य तिलक, लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021, लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 किनको मिला? लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 किनको मिला? तो साइरस पूनावाला को, डॉक्टर साइरस पूनावाला को। ठीक है, तो याद रखिएगा लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 डॉक्टर साइरस पूनावाला को मिला। ठीक है, तो अगर आपसे पूछे कि लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 किनको मिला, लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2021 डॉक्टर साइरस पूनावाला को मिला है, याद रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा? वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड 2020 जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने? सुरेश मुकुंद, याद रखेंगे, आंसर ऑप्शन डी। तो क्लास को प्लीज सपोर्ट करें, आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे। अगला सवाल, राष्ट्रीय लोक दल आरएलडी का नया राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन है? तो आपको बताना है who is the new national president of Rashtriya Lok Dal RLD. Rashtriya Lok Dal के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो याद रखना है जयंत चौधरी। राष्ट्रीय लोकदल के नए अध्यक्ष कौन है? जयंत चौधरी, ऑप्शन सी याद रखेंगे। अगला सवाल, आईपीएल 2021 के चौदहवें सीजन में बचे हुए बाकी मैचों को यानी दूसरा चरण किस देश में कराया जाएगा? आप जानते हैं आईपीएल जो 2021 में हुआ, इसका पहला चरण भारत में हुआ था, लेकिन कोविड नाइन्टीन जब बढ़ गया, ठीक है, यानी कोरोना वायरस जब बढ़ गया तो क्या हुआ, इसका दूसरा चरण कहीं और किया गया था। तो वही आपको बताना है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 कहाँ आयोजित हुआ था? तो आप जानते हैं भारत और कहाँ पे हुआ था, यूएई में हुआ था, ठीक है। तो याद रखना है, अगर आपसे पूछेगा आईपीएल 2021 कहाँ कहाँ हुआ था तो भारत और यूएई में हुआ था, तो याद रखिएगा, ठीक है। आईपीएल 2021 यानी आईपीएल का चौदहवां सीजन, ठीक है। आईपीएल 2021 यानी आईपीएल का चौदहवां सीजन भारत में हुआ था। बाकी पहला पहला चरण जो है फर्स्ट हाफ जो है भारत में हुआ था और लास्ट हाफ जो है दूसरा चरण जो है यूएई में हुआ था, संयुक्त अरब अमीरात में हुआ था, ठीक है। कौन जीता? तो आप सभी को पता है चेन्नई सुपर किंग्स चौथी बार आईपीएल का कप जीता और चेन्नई सुपर किंग्स ने चौदहवें आईपीएल का जो सीजन था उसमें जीत हासिल की थी कोलकाता नाइट राइडर्स को हराकर, ठीक है। तो चेन्नई सुपर किंग्स विजेता रहा और कोलकाता नाइट राइडर्स उपविजेता रहा, याद रखिएगा। और आपको पता है चेन्नई के ऋतुराज गायकवाड़ जो कि सबसे ज़्यादा रन बनाए थे उनको ऑरेंज कैप मिला। ऑरेंज कैप किसको मिलता है? जो सबसे अधिक रन बनाता है उसको ऑरेंज कैप मिलता है, ठीक है। और जो सबसे अधिक विकेट लेता है उसको क्या मिलता है? पर्पल कैप मिलता है। और हर्षल पटेल को मिला पर्पल कैप। तो याद रखिएगा आरसीबी के जो बॉलर थे हर्षल पटेल, हर्षल पटेल को पर्पल कैप मिला 2021 आईपीएल के लिए और ऋतुराज गायकवाड़ को ऑरेंज कैप मिला, याद रखिएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप याद रखिएगा। यहाँ पे आंसर क्या हो गया? आईपीएल 2021 के चौदहवें सीजन में बचे हुए मैचों का दूसरा चरण कहाँ हुआ था? यूएई में हुआ था। तो आईपीएल 2021 भारत और यूएई में संपन्न हुआ, याद रखेंगे। अगला सवाल, आईसीसी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने 25 मई 2021 को वनडे इंटरनेशनल रैंकिंग जारी किया, इनमें कौन सा देश सबसे पहले स्थान पर था? ये रैंकिंग चेंज होते रहता है, आप जानते हैं, ठीक है। तो 25 मई 2021 को वनडे इंटरनेशनल रैंकिंग जारी किया गया था जिसमें पहले नंबर पे कौन था? न्यूजीलैंड था, ठीक है। तो आपका आंसर यहाँ पे क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी न्यूजीलैंड, याद रखेंगे, ठीक है। आपको बताना है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 में जो हुआ कहाँ पे हुआ और कौन जीता? टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 कहाँ पे हुआ और कौन जीता आप सभी जानते हैं, ठीक है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 ऑस्ट्रेलिया जीता, ठीक है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 ऑस्ट्रेलिया जीता न्यूजीलैंड को हराकर, ठीक है। तो याद रखना है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 ऑस्ट्रेलिया जीता, किसको हराकर? न्यूजीलैंड को हराकर। तो न्यूजीलैंड उपविजेता रहा। तो याद रखना है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 ऑस्ट्रेलिया जीता, न्यूजीलैंड उपविजेता रहा। और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 यूएई और ओमान में आयोजित किया गया था, याद रखेंगे। अगला सवाल, आईसीसी की 25 मई 2021 को जारी वनडे इंटरनेशनल रैंकिंग में टॉप रैंक किस बल्लेबाज को मिली है? ठीक है, यानी आईसीसी का वन आ, मतलब वनडे रैंकिंग में जो टॉप बैट्समैन है, नंबर वन बैट्समैन है, उसकी रैंकिंग में 25 मई 2021 को कौन शीर्ष पर आ गए? ठीक है, तो सही आंसर क्या होगा? आप जानते हैं बाबर आजम, जो कि पाकिस्तान के बैट्समैन है बाबर आजम, ठीक है। तो याद रखना है आंसर क्या होगा? Option number D Babar Azam, ठीक है। तो वनडे इंटरनेशनल रैंकिंग में टॉप पर कौन बल्लेबाज हैं? बाबर आजम, याद रखेंगे। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, ठीक है।
अगला सवाल, आईसीसी की 25 मई 2021 को जारी वनडे इंटरनेशनल रैंकिंग में टॉप रैंक में किस गेंदबाज को रखा गया है? ठीक है, तो आईसीसी का जो 25 मई 2021 को जो कैलेंडर मतलब रैंकिंग जारी किया गया उसमें वनडे में सबसे टॉप बॉलर मतलब वनडे का नंबर वन बॉलर के रैंक में किसको रखा गया था? तो याद रखना है ट्रेंट बोल्ट को। ट्रेंट बोल्ट न्यूजीलैंड के फास्ट बॉलर है, आप जानते हैं। ठीक है, तो आईसीसी की 25 मई 2021 को जारी वनडे इंटरनेशनल रैंकिंग में टॉप रैंक में ट्रेंट बोल्ट को रखा गया था, याद रखेंगे। ठीक है, अगला सवाल, आईसीसी की one day international allrounder ranking में 23 मई 2021 को जारी, ठीक है, लिस्ट में किसे टॉप पोजीशन मिला? तो यहाँ पे आपको देखिए क्या बोला है, ऑलराउंडर का लिस्ट में। ठीक है, तो टॉप ऑलराउंडर यानी नंबर वन ऑलराउंडर में कौन है? तो आईसीसी की one day international ODI ranking जो कि 23 मई 2021 को जारी किया गया, जिसमें साकिब अल हसन, साकिब अल हसन को नंबर वन पे रखा गया था। साकिब अल हसन कहाँ के प्लेयर हैं आपको पता है? बांग्लादेश के प्लेयर हैं साकिब अल हसन। ठीक है, तो आप जानते होंगे बांग्लादेश के हैं साकिब अल हसन, बायां हाथ से बॉलिंग करते हैं, बायां हाथ से, ठीक है, और बैटिंग भी करते हैं। तो ऑलराउंडर है साकिब अल हसन, याद रखिएगा, बांग्लादेश के प्लेयर हैं। ठीक है, पैट कमिंस ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर हैं, जडेजा आप जानते हैं सर रविंद्र जडेजा इंडिया के प्लेयर हैं, और कगिसो रबाडा आप जानते हैं दक्षिण अफ्रीका के धाकड़ बॉलर हैं कगिसो रबाडा। ठीक है, तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? Shakib Al Hasan, option number B. अगला सवाल, वर्ष 2021 में बुद्ध पूर्णिमा दिवस कब मनाया गया? आंसर करेंगे when was Buddha Purnima day celebrated in the year. ठीक है, तो वर्ष 2021 में बुद्ध पूर्णिमा दिवस कब मनाया गया? तो आंसर करेंगे वर्ष 2021 में बुद्ध पूर्णिमा दिवस कब मनाया गया? तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी 26 मई। याद रखिएगा 26 मई को बुद्ध पूर्णिमा मनाया गया वर्ष 2021 में। ठीक है, तो आंसर क्या हो गया? 26 मई, याद रखेंगे। अब भगवान बुद्ध के बारे में आप जानते हैं कि गौतम बुद्ध को क्या कहा जाता है? तो गौतम बुद्ध बौद्ध धर्म के संस्थापक थे। गौतम बुद्ध को लाइट ऑफ एशिया कहा जाता है, एशिया का ज्योतिपुंज कहा जाता है। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था आपको पता है? गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? ये बहुत अच्छा सवाल है और पूछता है। जन्म जो है पाँच ईसा पूर्व में हुआ था, याद रखिएगा। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच ईसा पूर्व में हुआ था। ठीक है, गौतम बुद्ध का जन्म पाँच ईसा पूर्व में कपिलवस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। और गौतम बुद्ध के पिता का नाम शुद्धोदन था, जो कि शाक्यगण के मुखिया थे। गौतम बुद्ध की माँ का नाम माया देवी था। और आपको पता है गौतम बुद्ध के जन्म के सातवें दिन ही उनकी माँ माया देवी का निधन हो जाता है। उसके बाद गौतम बुद्ध का लालन पालन उनकी सौतेली माँ प्रजापति गौतमी करती है। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था और गौतम बुद्ध की पत्नी का नाम यशोधरा था। गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम राहुल था, याद रखिएगा। ठीक है, और गौतम बुद्ध की मृत्यु कब हुई थी?
गौतम बुद्ध का मृत्यु कब हुआ था? चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। याद रखिएगा गौतम बुद्ध की मृत्यु यानी जिसे महापरिनिर्वाण कहा जाता है, याद रखिएगा गौतम बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर देवरिया उत्तर प्रदेश में हुआ था और इस घटना को बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा जाता है। ठीक है, तो गौतम बुद्ध के निधन की घटना को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। और गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, इस घटना को धर्मचक्र परिवर्तन कहा गया है। और गौतम बुद्ध ने गृह त्याग किया था और इस घटना को क्या कहा गया आपको पता है? महाभिनिष्क्रमण। याद रखिएगा गौतम बुद्ध ने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग दिया, घर छोड़ दिया था और इस घटना को महाभिनिष्क्रमण कहा गया। गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश सारनाथ में दिया जिसे धर्मचक्र परिवर्तन कहा गया और गौतम बुद्ध के मृत्यु की घटना को बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा गया। ठीक है, तो बुद्ध पूर्णिमा कब मनाया गया? 26 मई, आंसर ऑप्शन डी। तो क्लास को प्लीज आप लोग सपोर्ट करें। महान समाज सुधारक राजा राम मोहन राय की जयंती कब मनाई जाती है? तो फटाफट बताएंगे राजा राम मोहन राय जी की जयंती कब मनाई जाती है। आप जानते हैं राजा राम मोहन राय जी को क्या-क्या कहा जाता है, जो कि एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछता है। आपसे पूछेगा नव भारत में, आपसे पूछेगा राजा राम मोहन राय जी के बारे में, ठीक है, कि नवजागरण का अग्रदूत किनको कहा जाता है? नवजागरण, याद रखिएगा भारत में नवजागरण का अग्रदूत कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। याद रखिएगा नवजागरण का अग्रदूत कहा जाता है राजा राम मोहन राय को। अगर आपसे पूछे आधुनिक भारत का पिता किनको कहा जाता है, तो राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है। तो राजा राम मोहन राय को आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है। राजा राम मोहन राय को नवजागरण का अग्रदूत कहा जाता है। राजा राम मोहन राय को नव प्रभात का तारा कहा जाता है। राजा राम मोहन राय को नव प्रभात का तारा कहा जाता है। राजा राम मोहन राय जी को पत्रकारिता का, भारत में पत्रकारिता का जनक कहा जाता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, लिख लीजिएगा कि नवजागरण का अग्रदूत राजा राम मोहन राय जी को कहा जाता है। आधुनिक भारत का पिता राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। नव प्रभात का तारा राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। इसके अलावा भारतीय पत्रकारिता का जनक भी इनको कहा जाता है। ठीक है, भारतीय पत्रकारिता का जनक किनको कहा जाता है? तो याद रखिएगा भारतीय पत्रकारिता का जनक राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। ठीक है, और आप जानते हैं कि राजा राम ने ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में की थी। याद होगा आपको कि राजा राम मोहन राय ने, ठीक है, 1828 में ब्रह्म समाज की स्थापना की। तो अगर पूछे ब्रह्म समाज की स्थापना कब किया राजा राम मोहन राय जी ने, तो 1828 में राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। इसके अलावा राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना भी की थी। आप जानते हैं 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। तो याद रखिएगा 1815 में राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना की थी। इसके अलावा इन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की थी 1825 में। आपको ये सब सवाल याद रखना है। तो 1815 में राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना की।
1825 में राजा राम मोहन राय ने कलकत्ता में वेदांत कॉलेज की स्थापना की। 1828 में राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की। इसके अलावा आप जानते हैं कि राजा राम मोहन राय को भारतीय पत्रकारिता का जनक कहा जाता है। राजा राम मोहन राय को बहुत सारी भाषाओं में ज्ञान प्राप्त था, बहुत विद्वान थे। राजा राम मोहन राय जी ने आपको पता होगा फारसी भाषा में मिरातुल अखबार पत्रिका का संपादन किया था। तो अगर आपसे पूछे मिरातुल अखबार पत्रिका का संपादन किसने किया, तो राजा राम मोहन राय ने। किस भाषा में? फारसी भाषा में, याद रखेंगे। इसके अलावा आप जानते हैं कि राजा राम मोहन राय ने संवाद कौमुदी पत्रिका का संपादन किया था बंगला भाषा में, ठीक है। तो याद रखिएगा 1821 ईस्वी में बंगला भाषा में संवाद कौमुदी पत्रिका का संपादन राजा राम मोहन राय ने किया था। और राजा राम मोहन राय ने संवाद कौमुदी पत्रिका के माध्यम से सती प्रथा का विरोध किया था, याद रखेंगे। और आप जानते ही हैं कि सती प्रथा जी के अथक प्रयास से लॉर्ड विलियम बेंटिक ने विधवा, आप जानते हैं राजा राम मोहन राय जी के अथक प्रयास से ही लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा सती प्रथा पर रोक लगाया गया था। तो ये चीज़ को भी आप याद रखिएगा। लॉर्ड विलियम बेंट याद रखना है, राजा राजा राम मोहन राय के अथक प्रयास से लॉर्ड विलियम बेंटिक ने सती प्रथा का उन्मूलन किया था और उस पर रोक लगाया था अठारह सौ उनतीस ईस्वी में, ठीक है। और आपको पता होगा मुगल बादशाह थे अकबर द्वितीय, जिन्होंने राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी। तो याद रखिएगा मुगल बादशाह अकबर द्वितीय ने राम मोहन राय को राजा की उपाधि दी थी। और आपको पता होगा राजा राम मोहन राय जी की मृत्यु ब्रिटेन के ब्रिस्टल में हुई थी। तो ये भी चीज़ याद रखना है, इनकी मृत्यु कहाँ पे हुई थी, तो राजा राम मोहन राय जी की मृत्यु ब्रिटेन के ब्रिस्टल शहर में हुआ था, ठीक है। तो महान समाज सुधारक राजा राम मोहन राय जी की जयंती कब मनाई जाती है? तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी 22 मई। आंसर क्या होगा? 22 मई। और 22 मई को और एक बहुत ही अच्छा दिवस मनाया जाता है, आप जानते हैं 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। तो बस रिलेट करके याद रख लीजिएगा, 22 मई को जैव विविधता दिवस भी मनाया जाता है। क्या मनाया जाता है? जैव विविधता दिवस। लिख लीजिएगा साफ साफ। बायोडाइवर्सिटी डे आप जानते ही हैं, तो जैव विविधता दिवस मनाया जाता है 22 मई को, और 22 मई को ही राजा राम मोहन राय जी की जयंती मनाई जाती है। आंसर ऑप्शन सी, ठीक है। तो क्लास को प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करें। अगला सवाल, पहली भारतीय का नाम बताएं जिसे इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड का अध्यक्ष चुना गया। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, आपको बताना है नेम द फर्स्ट इंडियन, ठीक है, नेम द फर्स्ट इंडियन, ठीक है, name the first Indian who has been elected as the chairman of International Narcotics Control Board. International Narcotics Control Board का अध्यक्ष किन्हें चुना गया, आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर करें अगर आपको पता है तो। याद रखना है जगजीत पवाडिया, ठीक है, जगजीत पवाडिया जी को इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड का अध्यक्ष चुना गया। आंसर होगा option number A, International Narcotics Control Board का अध्यक्ष जगदीश पवाडिया को चुना गया, याद रखेंगे।
अगला सवाल, इंटरनेशनल एनी अवार्ड 2020 के लिए किस भारतीय वैज्ञानिक को चुना गया? इंटरनेशनल एनी अवार्ड 2020 से किनको सम्मानित किया गया आपको बताना है। तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 किनको मिला? प्रोफेसर सी एन राव को मिला, ये केरल के हैं। तो याद रखना है इंटरनेशनल एनी अवार्ड 2020 किनको मिला, तो याद रखना है प्रोफेसर सी एन राव को उन्हें ऊर्जा के अनुप्रयोगों तथा हरित हाइड्रोजन उत्पादन के कार्य आ, में सफलता के लिए दिया गया। ठीक है, तो याद रखिएगा प्रोफेसर सी एन राव को अंतर्राष्ट्रीय एनी अवार्ड 2020 मिला। अगर आपसे पूछे इंटरनेशनल एनी अवार्ड 2020 किनको मिला, तो प्रोफेसर सी एन राव को मिला। अब ये भी तो पूछ सकता है कि इंटरनेशनल एनी अवार्ड किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो आपको याद रखना है इस पुरस्कार को एनर्जी का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एनर्जी का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। याद रखिएगा कि एनी पुरस्कार को एनर्जी का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। ठीक है, एनर्जी का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। ये आप लिख लीजिएगा अच्छे से कि एनी पुरस्कार को एनर्जी का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। और एनी पुरस्कार किनको मिला? प्रोफेसर सी एन राव को इंटरनेशनल एनी अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया। ठीक है, आंसर ऑप्शन बी याद रखिएगा। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल, संयुक्त राष्ट्र एनवायरमेंटल ट्रीटी ने जातिवादी और सेक्सिस्ट कमेंट करने पर किस एक्टर को एम्बेसडर पद से हटा दिया? तो आंसर करेंगे, Which actor was removed from the post of ambassador by the United Nations Environment Treaty for making racist and sexist remarks? ठीक है, तो आंसर करें कौन सा ऐसा एक्टर है जिनको संयुक्त राष्ट्र एनवायरमेंटल ट्रीटी के एम्बेसडर पद से हटा दिया गया, ब्रांड एम्बेसडर पद से हटा दिया गया। ठीक है, तो आंसर अब देखिए ऑप्शन से भी आप छांट सकते हैं। ठीक है, ये तो कभी हो ही नहीं सकते हैं। ठीक है, तो अब आप आंसर करेंगे, आंसर क्या होगा? Option number C Randeep Hooda. याद रखिएगा रणदीप हुड्डा को संयुक्त राष्ट्र एनवायरमेंटल ट्रीटी के ब्रांड एम्बेसडर पद से हटा दिया गया। क्यों? क्योंकि इन्होंने जातिवादी टिप्पणी किया था, जातिवादी कमेंट किया था। ठीक है, तो याद रखेंगे संयुक्त राष्ट्र एनवायरमेंटल ट्रीटी ने जातिवादी और गलत कमेंट करने के कारण रणदीप हुड्डा को एम्बेसडर पद से हटा दिया। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर सी, याद रखेंगे। ठीक है, अगला सवाल, किस भारतीय को वर्ष 2021 का अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ प्रेस, प्रेसिडेंट्स अवार्ड मिला? तो आंसर करेंगे किस भारतीय को वर्ष 2021 का अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ प्रेसिडेंट्स अवार्ड मिला। ठीक है, तो आंसर क्या होना चाहिए बताएंगे।
तो आपका सही आंसर होगा वी कार्तिकेयन पांडियन। याद रखिएगा, वी कार्तिकेयन पांडियन को 2021 का अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ प्रेसिडेंट्स अवार्ड मिला। याद रखिएगा, वर्ष 2021 का अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ प्रेसिडेंट्स अवार्ड वी कार्तिकेयन पांडियन को मिला। आंसर ऑप्शन डी याद रखेंगे। अगला सवाल, सबसे तेज गति से दौड़ने वाला जानवर चीता, जिसे उन्नीस सौ बावन में भारत में विलुप्त घोषित किया गया था, उसे किस देश से भारत लाया जा रहा है? तो आंसर करेंगे, the fastest running animal the cheetah which was declared extinct in India in 1952 is being brought to India from which country? माफी चाहेंगे, आंसर करें। तो आपका सही आंसर क्या होगा? दक्षिण अफ्रीका। याद रखिएगा, सबसे तेज गति से जो सबसे तेज गति से दौड़ने वाला जानवर चीता, जिसे उन्नीस सौ बावन में भारत में विलुप्त घोषित किया गया था, उसे दक्षिण अफ्रीका से भारत लाया जा रहा है। आंसर ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे। अगला सवाल, लोक व्यवस्था में गड़बड़ी के दौरान संपत्ति के नुकसान की वसूली विधेयक 2021 को किस राज्य में मंजूरी दी गई? तो आंसर करेंगे, लोक व्यवस्था में गड़बड़ी के दौरान संपत्ति के नुकसान की वसूली विधेयक 2021 को किस राज्य में मंजूरी दी गई? तो आपका सही आंसर क्या होना चाहिए? हरियाणा। आंसर क्या होगा? हरियाणा। याद रखिएगा, लोक व्यवस्था में गड़बड़ी के दौरान संपत्ति के नुकसान की वसूली विधेयक 2021 को हरियाणा राज्य में मंजूरी दिया गया। आंसर ऑप्शन सी। अगला सवाल, विश्व भूख दिवस कब मनाया जाता है? When is world hunger day celebrated? World hunger day कब मनाया जाता है? ठीक है, वर्ल्ड हंगर डे कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 28 मई। 28 मई को वर्ल्ड हंगर डे मनाया जाता है। ठीक है, तो 28 मई को विश्व हंगर दिवस मनाया जाता है, याद रखेंगे। अगला सवाल, अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्रवाई दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर करेंगे international women's health action day, अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्रवाई दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्रवाई दिवस कब मनाया जाता है? 28 मई को। याद रखिएगा, 28 मई को अंतर्राष्ट्रीय महिला स्वास्थ्य कार्रवाई दिवस मनाया जाता है, 28 मई को। अगला सवाल, कोविड 19 की वजह से ऑस्कर अवार्ड समारोह को कब तक के लिए स्थगित किया गया है? आपको बताना कोविड 19 की वजह से ऑस्कर अवार्ड समारोह को कब तक के लिए स्थगित किया गया था?
तो आपका सही आंसर क्या होना चाहिए, फटाफट आंसर करेंगे। ऑप्शन नंबर ए 27 मार्च। आंसर क्या होगा? 27 मार्च 2022। ठीक है, आपसे पूछा गया है कोविड 19 की वजह से ऑस्कर अवार्ड समारोह को कब तक के लिए स्थगित किया गया है? तो आंसर क्या होना चाहिए? 27 मार्च 2022, याद रखिएगा। ठीक है, अब यहाँ पे आपको ये भी पूछ सकता है जो 2021 में जो ऑस्कर मिला है, ठीक है, तिरानवेवां ऑस्कर, वहाँ से सवाल पूछ सकता है कि तिरानवेवां ऑस्कर अवार्ड किसको किसको मिला है। तिरानवेवां ऑस्कर अवार्ड ये 2021 में मिला है, आप जानते हैं। तिरानवेवां ऑस्कर अवार्ड 2021, बेस्ट एक्टर का अवार्ड किनको मिला, बेस्ट फिल्म कौन सा था, बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किनको मिला। तो तिरानवेवां ऑस्कर अवार्ड 2021, बेस्ट फिल्म क्या है? नोमैडलैंड। याद रखिएगा तिरानवेवां ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है नोमैड लैंड को, याद रखिएगा नोमैड लैंड को। ठीक है, तो तिरानवेवां ऑस्कर अवार्ड, तिरानवेवां ऑस्कर अवार्ड 2021 में बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है नोमैड लैंड को, नोमैड लैंड को याद रखिएगा। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है एंथनी हॉपकिंस को, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला है फ्रांसिस मैकडॉर्मेंड को, और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड मिला है क्लो झाओ को, याद रखिएगा। ठीक है, तो तिरानवेवां ऑस्कर अवार्ड 2021 बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसको मिला? नोमैड लैंड को, याद रखिएगा। और बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसको मिला है? क्लो झाओ को। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसको मिला है? तो याद रखिएगा क्लो झाओ, क्लो झाओ को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है। और किस फिल्म के वो डायरेक्टर थे? तो नोमैड लैंड के डायरेक्टर थे क्लो झाओ। तो यहाँ से दोनों समझ, समझ में आ जाएगा। तो अगर आपसे पूछे क्लो झाओ को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किस फिल्म को निर्देशित करने के लिए मिला, तो Nomadland, Nomadland best film का अवार्ड मिला। और नोमैडलैंड को डायरेक्ट किया था क्लो झाओ ने, जिसके कारण इन्हें बेस्ट डायरेक्टर का ऑस्कर अवार्ड मिला। और सर्वश्रेष्ठ हीरो का अवार्ड किसको मिला? एंथनी हॉपकिंस को द फादर के लिए। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड फ्रांसिस मैकडॉर्मेंड को मिला नोमैडलैंड के लिए, याद रखिएगा। ठीक है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे प्लीज़ आप लोग क्लास को सपोर्ट करें। अगला सवाल, किस सरकार ने पौधारोपण को प्रोत्साहित करने के लिए अंकुर योजना शुरू की, जिसके तहत पौधे लगाने वाले लोगों को अवार्ड के लिए चयनित किया जाएगा? तो आंसर करें, किस सरकार ने पौधारोपण को प्रोत्साहित करने के लिए, ठीक है, अंकुर योजना की शुरुआत की, जिसके तहत पौधा लगाने वाले लोगों को अवार्ड के लिए चयनित किया जाएगा। तो बहुत अच्छा स्कीम है, बहुत अच्छा योजना है, पूछ भी सकता है एग्जाम में। तो आंसर करेंगे मध्य प्रदेश। सही आंसर क्या होगा? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश सरकार ने पौधारोपण को प्रोत्साहित करने के लिए अंकुर योजना शुरू की है, जिसके तहत पौधे लगाने वाले लोगों को अवार्ड के लिए चयनित किया जाएगा। तो याद रखिएगा मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा अंकुर योजना चलाया जा रहा है वृक्षारोपण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से। ठीक है, अगला सवाल, राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए प्रमुख कौन हैं? Who is the new chief of National Investigation Agency? तो एनआईए के नए प्रमुख कौन है? आपको बताना है कुलदीप सिंह। याद रखिएगा, राष्ट्रीय जांच एजेंसी के नए प्रमुख कौन है? कुलदीप सिंह राष्ट्रीय जांच एजेंसी के प्रमुख हैं कुलदीप सिंह, याद रखिएगा। अगला सवाल, केंद्र सरकार ने रॉ चीफ सामंत गोयल और आईबी चीफ अरविंद कुमार को कब तक के लिए सेवा विस्तार दिया है? तो आप जानते हैं रॉ के चीफ कौन है? सामंत गोयल। और आईबी इंटेलिजेंस ब्यूरो के चीफ कौन है? अरविंद कुमार। समझ में आया? तो रॉ रॉ के चीफ हैं सामंत गोयल और आईबी के चीफ हैं अरविंद कुमार। तो इनको कब तक के लिए सेवा विस्तार दिया गया? तो इनका जो कार्यकाल है वो एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया। तो आंसर क्या होगा? एक साल, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, समझ में आया? तो याद रखना है कि रॉ के चीफ सामंत गोयल और आईबी चीफ अरविंद कुमार को एक साल के लिए सेवा विस्तार दिया गया। आंसर ऑप्शन सी। अगला सवाल, किस भारतीय कंपनी ने दुनिया का पहल, पहला नैनो यूरिया लिक्विड पेश किया है? तो आंसर करना है किस भारतीय कंपनी ने दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विड पेश किया है। तो आपको याद रखना है इफ्को। ठीक है, कौन सा कंपनी है? भारतीय कंपनी है इफ्को। इफ्को ने दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विड पेश किया है। तो याद रखिएगा, भारतीय कंपनी इफ्को ने दुनिया का पहला नैनो यूरिया लिक्विड पेश किया है। आंसर ऑप्शन बी। अगला सवाल, स्वदेशी जहाज सजग को मई दो स्वदेशी जहाज सजग को मई 2021 में किस सुरक्षा बल के बेड़े में शामिल किया गया? ठीक है, तो आंसर करेंगे स्वदेशी जहाज सजग को मई 2021 में किस सुरक्षा बेड़े में शामिल किया गया? ठीक है, तो आप जानते हैं भारतीय तटरक्षक बल। आंसर क्या होगा? भारतीय तटरक्षक बल। तो याद रखिएगा, स्वदेशी जहाज सजग को भारतीय तटरक्षक बल के बेड़े में शामिल किया गया। आंसर क्या हो गया? भारतीय तटरक्षक बल के बेड़े में शामिल किया गया है स्वदेशी जहाज सजग को, याद रखेंगे। अगला सवाल, अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस कब मनाया जाता है? तो इंटरनेशनल एवरेस्ट डे कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस 29 मई को मनाया जाता है। याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस 29 मई को इंटरनेशनल एवरेस्ट डे मनाया जाता है। याद रखिएगा 29 मई को इंटरनेशनल एवरेस्ट डे मनाया जाता है। ठीक है, तो 29 मई को अंतर्राष्ट्रीय एवरेस्ट दिवस मनाया जाता है, याद रखेंगे। अगला सवाल, किस देश ने दो बच्चों वाली नीति खत्म की, अब तीन संतानों की अनुमति मिली? ठीक है, Which country ended the two child policy now allowed three children? तो आंसर क्या होगा?
Option number B China. Answer क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी चाइना, याद रखिएगा। अगला सवाल, प्रधानमंत्री ने कोरोना महामारी के दौरान माता पिता को खोने वाले बच्चों को पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन योजना के तहत कितना फंड देने का ऐलान किया है? तो आंसर करेंगे, प्रधानमंत्री जी के द्वारा कोरोना महामारी के दौरान माता पिता को खोने वाले बच्चों को पीएम केयर्स फॉर चिल्ड्रन योजना के तहत कितना फंड देने का ऐलान किया गया है? तो 10 लाख रुपया। आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी 10 लाख रुपया, याद रखिएगा। अगला सवाल, किस भारतीय चिकित्सक को रुडोल्फ शिंडलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आंसर करेंगे, which Indian physician has been honoured with the Rudolf Schindler prize. तो रुडोल्फ शिंडलर प्राइज से आ, किनको सम्मानित किया गया? कौन ऐसे भारतीय चिकित्सक हैं जिनको रुडोल्फ शिंडलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ठीक है, तो आपका आंसर क्या होगा? डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी। तो याद रखिएगा, डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी को रुडोल्फ शिंडलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो अच्छा सवाल है, पूछेगा कि रुडोल्फ शिंडल शिंडलर पुरस्कार से किनको सम्मानित किया गया? तो याद रखिएगा, डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी को रुडोल्फ शिंडलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आंसर ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो रुडोल्फ शिंडलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी को, याद रखिएगा। ठीक है, इसके अलावा आपसे पूछ सकता है अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड किनको मिला है? आप जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड, ये भी बहुत ज़्यादा पूछ सकता है एग्जाम में ये सवाल। अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड 2021 किनको मिला? तो याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड 2021 महेंद्र गिरी को मिला है। महेंद्र गिरी, ठीक है, महेंद्र गिरी, तो महेंद्र गिरी को मिला है, ऐसे होगा ना महेंद्र, तो महेंद्र गिरी को मिला है और सुंदरम सतीश को मिला है। ठीक है, महेंद्र गिरी और सुंदरम सतीश को, तो याद रखिएगा महेंद्र गिरी और सुंदरम सतीश को अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया। महेंद्र गिरी कौन है? तो राजाजी टाइगर रिजर्व के संरक्षण में विशेष योगदान देने के लिए महेंद्र गिरी को अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड मिला है। और सुंदरम सतीश जो कि मन्नार मरीन नेशनल पार्क की खाड़ी में काम करते हैं, उनके लिए इनको मिला है। तो याद रखिएगा महेंद्र गिरी और सुंदरम सतीश को अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय रेंजर अवार्ड महेंद्र गिरी और सुंदरम सतीश को मिला है। ठीक है, और आपसे पूछ सकता है एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार, बताएंगे एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार 2020 किनको मिला? एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार 2020 किनको मिला? एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार 2020 किनको मिला?
तो याद रखना है एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार 2020 सस्मिता लेंका को मिला है, सस्मिता लेंका को। ठीक है, तो याद रखिएगा एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार 2020 सस्मिता लेंका को मिला जेंडर लीडरशिप एंड इम्पैक्ट श्रेणी में। तो याद रखना है पांचवां एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार 2020 सस्मिता लेंका को मिला है, याद रखेंगे। ठीक है, और आपसे पूछ सकता है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार किनको मिला? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार किनको मिला? सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 किनको मिला? सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 किनको मिला? तो याद रखना है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को मिला। ठीक है, डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को मिला। तो याद रखना है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 राजेंद्र कुमार भंडारी को मिला। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 डॉक्टर राजेंद्र कुमार भंडारी को मिला है, याद रखेंगे। ठीक है, तो आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ आप लोग क्लास को सपोर्ट करें। तो सही आंसर क्या होगा? रुडोल्फ शिंडलर पुरस्कार से सम्मानित किया गया डॉक्टर नागेश्वर रेड्डी जी को, याद रखेंगे। अगला सवाल, star gazing the players in my life पुस्तक किस भारतीय क्रिकेटर ने लिखी है? तो आंसर करेंगे star gazing the players in my life पुस्तक के लेखक कौन है? तो याद रखना है भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कोच कौन थे बताइए? रवि शास्त्री जी थे ना, तो रवि शास्त्री जी के द्वारा लिखा गया है। तो आपका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर सी, याद रखिएगा। ठीक है, तो star gazing the players in my life पुस्तक के लेखक कौन है? रवि शास्त्री। रवि शास्त्री के द्वारा लिखित पुस्तक है star gazing the players in my life. ठीक है, और सनी डेज पुस्तक के लेखक कौन है? सुनील गावस्कर, आप जानते ही हैं। सनी डेज पुस्तक के लेखक कौन है? Sunil Gavaskar. A century is not enough पुस्तक के लेखक हैं सौरभ गांगुली। और सचिन तेंदुलकर के द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया है ये आप कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि ये भी बहुत फेमस किताब है, आप जान रहे हैं Sachin Tendulkar god of cricket. ठीक है, तो सचिन तेंदुलकर के द्वारा कौन सा क्रिकेट लिखा गया, कौन सा पुस्तक लिखा गया, ये भी आप कमेंट कर दीजिएगा। और रवि शास्त्री यहाँ पे आंसर होगा, star gazing the players in my life पुस्तक के लेखक कौन है? Ravi Shastri. Star gazing the players in my life पुस्तक के लेखक हैं रवि शास्त्री, याद रखेंगे। अगला सवाल, यूएई ने, यूएई सरकार ने गोल्डन वीजा, यूएई सरकार से गोल्डन वीजा पाने वाले पहले भारतीय एक्टर हैं। इंपॉर्टेंट सवाल है, यूएई सरकार से गोल्डन वीजा पाने वाले पहले भारतीय एक्टर कौन है? यूएई सरकार से गोल्डन वीजा पाने वाले पहले भारतीय एक्टर कौन है? संजय दत्त। ठीक है, तो याद रखना है यूएई सरकार से गोल्डन वीजा पाने वाले पहले भारतीय एक्टर हैं Sanjay Dutt. Answer option B याद रखेंगे।
अगला सवाल, विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड डाइजेस्टिव डे कब मनाया जाता है? आंसर करेंगे वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड डाइजेस्टिव हेल्थ डे कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 29 मई को विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। 29 मई को विश्व पाचन स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, याद रखेंगे। अगला सवाल, नेचर क्लाइमेट चेंज जर्नल की स्टडी के अनुसार उन्नीस सौ इक्यानवे से 2018 के बीच हुई मौतों में से एक तिहाई का कारण क्या बताया गया? ठीक है, तो आंसर करेंगे जनरल क्लाइमेट चेंज जर्नल की study, sorry Nature climate change journal की स्टडी के अनुसार उन्नीस सौ इक्यानवे से 2018 के बीच हुई मौतों में से एक तिहाई का कारण क्या बताया गया? ग्लोबल वार्मिंग, याद रखिएगा। देख रहे हैं नेचर क्लाइमेट चेंज जर्नल की स्टडी के अनुसार उन्नीस सौ इक्यानवे से 2018 के बीच हुई मौतों में से एक तिहाई का कारण किसे माना गया है? ग्लोबल वार्मिंग, ठीक है, यानी मौसम में जो परिवर्तन होता है उसके कारण, ठीक है, याद रखना ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने तंबाकू नियंत्रण के क्षेत्र में उपलब्धियों के लिए किस केंद्रीय मंत्री को डब्ल्यू एच ओ महानिर्देशक विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो आंसर करेंगे विश्व स्वास्थ्य संगठन ने तंबाकू नियंत्रण के क्षेत्र में विशेष उपलब्धि के लिए किस केंद्रीय मंत्री को डब्ल्यू एच ओ महानिर्देशक विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो आपका आंसर क्या होगा? डॉक्टर हर्षवर्धन। डॉक्टर हर्षवर्धन जी को डब्ल्यू एच ओ महानिर्देशक विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। डब्ल्यू एच ओ महानिर्देशक विशेष मान्यता पुरस्कार से सम्मानित किया गया है डॉक्टर हर्षवर्धन जी को तंबाकू नियंत्रण के क्षेत्र में कार्य करने के लिए। ठीक है, आंसर ऑप्शन ए। तो आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे, प्लीज़ आप लोग क्लास को सपोर्ट करें। अगला सवाल, जीएसटी परिषद ने कोविड सामग्री पर कर छूट के निर्णय के लिए किसकी अध्यक्षता में आठ सदस्यीय पैनल बनाया? तो आंसर करेंगे जीएसटी परिषद ने कोविड सामग्री पर कर छूट के निर्णय के लिए किसकी अध्यक्षता में आठ सदस्यीय पैनल बनाया? ठीक है, तो याद रखना आंसर क्या हुआ? कॉनराड संगमा। याद रखिएगा जीएसटी परिषद ने कॉनराड संगमा की अध्यक्षता में जीएसटी परिषद ने कोविड सामग्री पर कर छूट के निर्णय के लिए कोविड संगमा की सदस्यता में, सॉरी, कॉनराड संगमा की अध्यक्षता में आठ सदस्यीय पैनल बनाया। तो याद रखना है जीएसटी परिषद के द्वारा कोविड सामग्री पर कर छूट के निर्णय के लिए कॉनराड संगमा की अध्यक्षता में आठ सदस्यीय पैनल गठित किया गया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, याद रखेंगे। ठीक है, तो इतना ही सवाल था। आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ आप लोग क्लास को सपोर्ट कीजिएगा, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य कीजिएगा। साथ ही साथ आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ आप लोगों को कोई भी डाउट होगा, कोई भी टॉपिक में दिक्कत होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा। तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय बीएसए, धन्यवाद।